विधानमंडल का पहला चुनाव 1937, डॉक्टर Ambedkar कैसे प्रचार कर रहे थे, वो जो मुद्दे उठा रहे थे और जिस तरह से अपने उम्मीदवारों का चयन कर रहे थे, क्या यह मुद्दे आज भी प्रासंगिक हैं? यह जानने के लिए चलिए सीधे 8 अक्टूबर 1936 के कैंपेन में जलगांव में एक सभा हुई थी, चुनावी सभा, और उसमें डॉक्टर Ambedkar ने जो कहा था वो बड़ा दिलचस्प है कि उम्मीदवारों का कैसे चुनाव करते थे, मुद्दे उनके लिए क्या थे, ये तमाम बातें उन्होंने कही थी। उन्होंने कहा कि आज की सभा श्री दौलत राव गुलाजी जाधव की उम्मीदवारी को समर्थन देने के लिए बुलाई गई है। आपके पूर्व खानदेश जिले की आरक्षित सीट से वे उम्मीदवार हैं। उन जगहों के लिए और भी उम्मीदवार खड़े हैं, ऐसा मैंने सुना है। उनमें से मेढे और बिहाडे के नाम मैंने सुने हुए हैं। इन दोनों को मैं अच्छी तरह से जानता हूं। पिछले 15-20 सालों से उनसे मेरी पहचान है और श्री मेढे से मेरी पहचान ज्यादा है। मैं यह जानता हूं कि श्री मेढे ने कुछ काम किया है। इसके बावजूद मैंने श्री जाधव को क्यों चुना, इस बारे में आप लोगों को कुछ आश्चर्य लगा होगा, लेकिन इसके पीछे एक ही कारण है। वह कारण है विधानमंडल में, काउंसिल में मेघावी, चतुर और दक्ष लोगों की जरूरत है। इस काम के लिए आपको योग्य व्यक्ति की ही जरूरत है। अयोग्य व्यक्ति को नियुक्त किया गया तो उससे जिम्मेदारी नहीं निभेगी। आप अगर घर बनाना चाहते हैं तो सही आदमी को ही काम सौंपते हैं। अगर बढ़ई से लुहार का काम लेना चाहें तो वह काम उससे नहीं होगा। राजगीर से या मिस्त्री से आप इमारत बनवाने का काम ही करवा सकते हैं, और अगर हमने ऐसा नहीं किया तो वह इमारत नहीं बनेगी, कुछ बेढंगा ही बनेगा। और अगर सही व्यक्ति को काम सौंपा जाए तो वह सुंदर इमारत बनाकर देगा। यही बात है व्यवहार की, प्रैक्टिकल लेवल पे जो काम करना होता है उसकी यही बात है व्यवहार की। आप लोग अगर थोड़ा सोचें तो यह बात आप पर स्पष्ट होगी।
मेढे बिहाड़े महापालिका, लोकल बोर्ड, स्कूल बोर्ड के लिए योग्य हैं, लेकिन जो काम आप देख नहीं सकते उस काम को करने की आप इच्छा न करें, उस काम को करने की आप इच्छा न करें। सचमुच अगर वे समाज का हित चाहते हैं तो थोड़ी देर के लिए वे अपने मन में सोचें और खुद तय करें कि इस काम के लिए असल में कौन लायक है। अगर वे ईमानदारी से सोचेंगे तो श्री जाधव ही इस काम के योग्य हैं, यह उनका मन भी उनसे कहेगा। यह काम उनसे होगा नहीं। मैं यह नहीं कहता कि वे नालायक हैं, मेरा सिर्फ यही कहना है कि हर काम के लिए हर, हर काम के लिए हर व्यक्ति योग्य नहीं होता, जिसका काम उसी को साजे वाली बात है। और इस काम के लिए जाधव अधिक योग्य व्यक्ति हैं। काउंसिल का सारा काम अंग्रेजी में चलता है और इसलिए उम्मीदवार को अच्छी अंग्रेजी आना जरूरी है। उस भाषा में कोई भी सवाल पूछने की क्षमता उसमें होनी चाहिए। ये सभी बातें केवल अंग्रेजी अच्छी तरह से जानने वाले के लिए ही कर पाना संभव है। अंग्रेजी नहीं जानने वाले का वहां कोई काम नहीं, कि उस समय सारा जो विधानमंडल में काम होता था, प्रोसीडिंग सारा अंग्रेजी में होता था, इसलिए अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होना जरूरी था। ये बात डॉक्टर Ambedkar कह रहे थे। हमें जो चुनिंदा कुर्सियां मिली हैं उस पर केवल शोभा बढ़ाने के लिए हमें आदमी नहीं भेजने, हमें काम करना है। आज उनके जितना शिक्षित व्यक्ति पूरे जिले में नहीं है, जाधव जितना शिक्षित व्यक्ति पूरे जिले में नहीं, नहीं है। उन्होंने बीए किया है, वह मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है और न ही उनसे मैं उनका भत्ता लूंगा। आप ही के भले के लिए मैंने उन्हें चुना है, मैंने पक्षपात नहीं किया है। अच्छी तरह से सभी पहलुओं पर सोच विचार कर और पूर्व खानदेश का नक्शा आंखों के सामने रखकर ही मैंने जाधव को चुना है। और मैं फिर से बताता हूं कि जाधव उम्मीदवार लायक है। फिर आगे कहते हैं, सवाल कुछ जो उठते हैं जनरली चुनाव में, कहते हैं कि आप कहेंगे कि अनपढ़ मराठे और कुनबी भी काउंसिल में जाते हैं, वे भी अंग्रेजी नहीं जानते। अगर उनका आदमी जा सकता है तो हमारा आदमी क्यों नहीं जा सकता? तो इस सवाल का उत्तर देते हुए डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि इस मामले में मेरा आपसे यह कहना है कि मराठे और कुनबी की स्थिति और आपकी स्थिति में जमीन आसमान का अंतर है। उनके लिए सब कुछ अनुकूल है, उनके लिए किसी बात की कोई कमी नहीं, लेकिन आप कंगाल हैं। आपको सब कुछ मेहनत करके हासिल करना है और इस सब सुलभता से पाना हो तो केवल कानूनन ही पाया जा सकता है और सिर्फ इसी वजह से आपके अनपढ़ उम्मीदवार वहां नहीं चलेंगे। जानकार लोगों का होना जरूरी है क्योंकि आपकी ग्रह दशा को सुधारना है। आजकल जो उम्मीदवार टिकट मिलता है उनका भी जरा बायोडाटा एक बार देख लीजिएगा कि कैसे कैसे उम्मीदवारों को टिकट मिलता है और डॉक्टर Ambedkar कितना पर्टिकुलर थे कि किस उम्मीदवार को उतारा जाए। तो कहते हैं कि आपकी ग्रह दशा को सुधारना है और इसलिए जाधव जैसे लायक उम्मीदवार को आप चुनकर दें, यह जरूरी है, यह आपका कर्तव्य है। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आप अपना नुकसान करवा लेंगे। इस बारे में मैं आज ही आपको चेतावनी दे रहा हूं। पिछले 2000 साल से आपके पूर्वज इस देश में रहते आए हैं, लेकिन बताइए उनमें से कौन ब्राह्मण के पैर से पैर सटाकर बैठा है? वह भाग्यो-, भाग्योदय आज प्राप्त हो रहा है। ऐसे समय आप अंधे और स्वार्थी बने रहें तो पूरे समाज का ही नहीं बल्कि अपना खुद का और अपने बीवी बच्चों का भी नुकसान करेंगे। इसीलिए इन सभी लोगों की ओर से मैं श्री मेढे और बिहाडे से विनती करता हूं कि आप समाज की उन्नति के आड़े न आए, बिना वजह हुल्लड़ न मचाएं। लेकिन इतना कहने के बावजूद वे नहीं सुनते हैं तो फिर आप क्या करेंगे? ये जनता से, क्राउड से उन्होंने सवाल पूछा कि क्या मेरा विरोध करेंगे? तो जोर जोर से सभा में आवाज आई, नहीं नहीं नहीं। समाज को धोखा देंगे। फिर वो आवाज गूंजी। फिर आप क्या करेंगे? आपके क्षेत्र में 5000 मतदाता हैं, हर किसी को मतदान का हक मिला हुआ है और आप उसका सही इस्तेमाल ही करें, इसके लिए हर किसी को सोचना होगा। पूरे समाज का काम ठीक ठाक से हो ऐसा अगर लगता है तो आप अपना कर्तव्य निभाएं और सब जी जान से मेहनत कर श्री जाधव को चुनाव जितवाएं। टूटी ही हुई नाव और बेकार खेवैया देकर अगर आप नाव पार पहुंचाना चाहते हैं तो मैं उस नाव की कभी जिम्मेदारी नहीं लूंगा।
इतना ही नहीं, मैं ऐसी नाव में कदम तक नहीं रखूंगा, इसलिए मैं जिन्हें चुनूं वही खेवैया मुझे देने होंगे, तभी मैं उस जहाज को सही ढंग से पार ले जा सकता हूं। आखिर मैं आपसे विनती करता हूं कि आप श्री जाधव को ही चुनाव जितवाएं। तो ये था डॉक्टर Ambedkar का भाषण। रेफरेंस है वॉल्यूम 38, चैप्टर नंबर 95। चैप्टर का नाम है अंधे और स्वार्थी नजरिए से पूरे समाज का नुकसान हुआ, पेज नंबर 536 टू 539। इस पर आप जाकर ये पूरा रेफरेंस देख सक, देख सकते हैं साथियों। शुक्रिया। कीप वॉचिंग, शेयरिंग AmbedkarNama. मैं अपने हिस्से का काम कर रहा हूं, आपको अपने हिस्से का काम करना है। ज्यादा से ज्यादा घर घर जन जन AmbedkarNama पहुंचाएं, क्योंकि यह प्रमाणिक स्रोतों पर सरकार द्वारा प्रकाशित किताब के अध्ययन पर आधारित है। इसलिए मैं अपने हिस्से का काम करूं, आप अपने हिस्से का काम करें। शुक्रिया। Keep watching and sharing AmbedkarNama. और एक एपिसोड डॉक्टर Ambedkar जय भवानी क्यों लिखते थे, उसमें भारत माता का चित्र उनके लेटर हेड पर क्यों होता था, जरूर इसको समझाएंगे किसी और एपिसोड में। तब तक देखते रहिए AmbedkarNama. शुक्रिया। जय भीम। Good night.